ओम शांति। मुक्तिधाम का मालिक, गीता का भगवान, पतित पावन, निराकार परमात्मा शिव संगम युग पर कलयुग की रात को ख़त्म कर नवयुग स्थापन करने के लिए ब्रह्मा तन में अवतरण लेकर इस सारी पतित दुनिया को पावन बनाने हेतु हम आत्माओं को एडॉप्ट कर हमें ऐसी पढ़ाई पढ़ाते हैं जिससे हम स्वयं भी परिवर्तन होते और विश्व परिवर्तक का टाइटल भी लेते हैं। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 3 दिसंबर 2022 के महावाक्यों को। हम बच्चों को बड़े से बड़ी कौन सी कारोबार मिली हुई है? सारी दुनिया को बाप का परिचय देने की कारोबार। जिन बच्चों की बुद्धि सतोप्रधान बनती जाती है उनकी निशानियां क्या होंगी? वे दिन रात सर्विस में लगे रहेंगे, उन्हें दूसरों को आप समान बनाने के ख्याल आते रहेंगे। वे अपना और दूसरों का कल्याण करने की युक्तियां रचते रहेंगे। आज बाबा ने कौन सी जयंती को याद किया? शिव जयंती, गीता जयंती, श्री कृष्ण जयंती। नवयुग को और क्या-क्या कहा जाता है? दिन, सतयुग, नई दुनिया, पवित्र दुनिया। शिव बाबा संगम युग में आकर कौन से कर्तव्य करते हैं? श्रीमत देते, हमको पढ़ाते, लिबरेट करते, नवयुग बनाते, डायरेक्शन देते, रात को दिन बनाते, दोज़ख को बहिश्त बनाते, अपनी पहचान देते, राजयोग सिखलाते, सजनियों को जगाते, पतितों को पावन बनाते, ब्रह्मामुख द्वारा समझाते, रावण के चंबे से छुड़ाते। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। लिबरेटर, पतित पावन, बेहद का बाप, ज्ञान का सागर, भाग्य विधाता, गीता का भगवान, मुक्तिधाम का मालिक। बाप हम बच्चों से क्या कहते हैं? अब रात पूरी होती है, मौत सामने खड़ा हुआ है, कुंभकर्ण की नींद से जागो, दिन आया है इसलिए तुम जागो, अभी इस पुरानी दुनिया का अंत है। किसको क्या कहा जाता है? माया रावण को शैतान, तमोप्रधान बुद्धि को बेसमझ, शिव की आत्मा को सुप्रीम सोल, परमपिता परमात्मा को पतित पावन, धन होते भी दान न करने वाले को मनहूस, संतुष्टता की सीट पर बैठकर परिस्थितियों का खेल देखने वाले को संतुष्ट मणि, बहुतों को आप समान बनाने वालों की सर्विस के ख्याल चलाने वाले को सतोप्रधान बुद्धि।
Aaj ki Murli के अनुसार गायन इस प्रकार हैं। त्रिमूर्ति ब्रह्मा, सेकंड में जीवन मुक्ति, निराकार शिव जयंती, मूत पलीती कपड़ धोए, भंभोर को आग लगती है तब आंख खुलती है। हम कौन हैं? सजनी, ब्राह्मण, भाग्यवान, संतुष्ट मणि, ब्राह्मण संप्रदाय। किन बातों को धारणा में लाना है? संग के रंग में नहीं आना है। सर्विस और पढ़ाई पर पूरा अटेंशन देना है। ज्ञान धन दान करने में मनहूस नहीं बनना है। देवता बनने की पढ़ाई पढ़नी और पढ़ानी है। कड़े हिसाब किताब को योग बल से चुकतू करना है। अपनी और दूसरों की उन्नति के लिए युक्तियां निकालनी हैं। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। संगम का ये मौसम है शिव बाबा के संग के रंग में रंगने का, तो किसी भी देहधारी के संग में ना आकर स्वयं पर अटेंशन दें। पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना है। हमें इस बेहद की पढ़ाई को पढ़ना भी है और पढ़ाना भी है। इसी धंधे में बिजी रहना है। ओम शांति।